पुतिन की एक जबरदस्त स्ट्रेटजी। स्ट्रेटजी क्या है? पुतिन की स्ट्रेटजी बाइडेन को चिढ़ाने की है। अब आप पूछेंगे ऐसा क्यों है? आपको याद है अभी कुछ समय पूर्व ही जी सेवन की बैठक हुई और उस जी सेवन की बैठक में बाइडेन ने जेलेंस्की को बुलाकर कहा कि अब से अमेरिका तुम्हें अगले 10 साल के लिए वेपन देगा, अगले 10 साल के लिए एक हिस्टोरिक स्ट्रेटेजिकल टाइज रखेगा। अगर आपको यह याद आ रहा है तो 13 से 15 तारीख के बीच में इटली के अंदर हुई जी सेवन बैठक, जिसमें मोदी जी भी गए थे, जहां पर सारे देशों ने यानी जी सेवन कंट्रीज ने बाकायदा जेलेंस्की को बुलाया था और अमेरिका ने प्रॉमिस दिया था कि अब हम तुम्हारे साथ हैं, चिंता मत करो। साथ का मतलब था कि डिफेंस सेक्टर में भी हम तुम्हारे साथ आगे बढ़ेंगे। अमेरिका ने यह किया, कोई बात नहीं। पुतिन इंतजार ही कर रहे थे कि तुम मेरे खिलाफ किसी को तैयार कर रहे हो तो मेरे पास भी ऐसा रोग नेशन है जिसे मैं तैयार कर सकता हूं। और तैयारी के लिए उन्हें मिल गए अमेरिका के कट्टर दुश्मन किम जोंग उन। अब आप पूछेंगे कितने कट्टर दुश्मन हैं? देखिए, दुश्मन इतने बड़े हैं कि ये अमेरिका को कईयों बार धमका चुके हैं और हल्के में धमकाते नहीं हैं भाई। ये वो व्यक्ति हैं जिनसे मिलने डोनाल्ड ट्रंप खुद चले आते हैं। मतलब ये हल्का आदमी नहीं है। हल्के में क्यों नहीं लेना है कि दुनिया में अगर कुल 9 देश जिनके पास परमाणु हथियार है उनमें से एक North Korea है। भले ही इन्हें आप मजाक में लेते हो, लेकिन सैन्य ताकत में ये दुनिया के कई देशों से बहुत ऊपर हैं। ऐसी ऐसी मिसाइलें हैं, ऐसे ऐसे परमाणु बम हैं, ऐसी ऐसी तकनीकी है जो बहुत सारे पड़ोसी मुल्कों के पास नहीं है। इतना सब कुछ North Korea भरकर रख रहा है। अब उस North Korea के साथ में मिलने पहुंच गए हैं पुतिन और North Korea से वादा ले लिया है कि सुनो, अगर रूस पर कोई भी हमला हुआ तो तुम मेरे साथ रहना और तुम उसका बदला लेना। मतलब अगर रूस पर हुआ हमला तो बदला लेगा North Korea. अब तेरा बदला लेगा North Korea. अब यह कैसा बदला है इसको आप समझने का प्रयास करिए। साथियों, आप सब अच्छे से जानते हैं कि North Korea पर दुनिया के सर्वाधिक सैंक्शंस हुआ करते थे। कब तक? अक्टूबर 2022 से पहले तक। जब तक रशिया के ऊपर सैंक्शंस ने सारे रिकॉर्ड कायम, मतलब वो ना कर दिए, रिकॉर्ड ना तोड़ दिए। अगर आपको याद हो तो अमेरिका के द्वारा 3 ही देशों पर सबसे ज्यादा सैंक्शंस लादे गए थे अपने काटसा एग्रीमेंट के माध्यम से, और वो काटसा एग्रीमेंट था countering American adversaries through trade sanction act, जिसमें उसने रशिया को, ईरान को और North Korea को एकदम ब्लैकलिस्ट कर दिया था कि इनसे जो व्यापार करेगा वो किसी काम का नहीं रह जाएगा। अब सोचो, जिन देशों के साथ ये अमेरिका का बर्ताव था, North Korea उसके बाद भी नहीं झुका। बोले कोई बात नहीं, अमेरिका हमसे व्यापार नहीं करना चाहता, मत करे, हम तो फिर भी इतने सक्षम हैं कि सब कर ले जाएंगे। North Korea के पास संसाधन कहां से आते हैं, क्या कुछ होता है, इस पर मैंने कई सेशन पहले किए हुए हैं। आप बस गूगल करिए और नाम लगाकर सवाल बनाकर उसके पीछे ankit avasthi लिख दीजिए, जवाब मिल जाएगा। ठीक है, फिलहाल के लिए सुनिए साहब कि पुतिन 24 साल बाद, आखिरी बार 2000 में आए थे, 24 साल बाद North Korea की धरती पर पहुंचे हैं।
उनका क्या वेलकम हुआ है। उस वेलकम के माध्यम से आप और हम भी North Korea के अंदर की तस्वीरें देख लिए हैं। सोचकर तो यह लगता था कि पता नहीं North Korea कैसा देश होगा, तानाशाही है तो वहां पर पता नहीं कितनी गरीबी होगी, कितने तरीके के संसाधनों का अभाव होगा। लेकिन North Korea ने पुतिन की यात्रा के साथ जो अपने देश की तस्वीर दुनिया को दिखाई है, उसे देखकर दुनिया बड़ी हैरान है कि यार ये लोग इतने डेवलप्ड देश कैसे हो सकते हैं, इतने डेवलप्ड कैसे। तो तस्वीरें देखिए, डेवलपमेंट के लिए आप सड़कें, बड़ी इमारतें, गाड़ियां, तकनीकी, इन सबको मायना अगर देते हैं तो आइए देखते हैं, चलिए आपके साथ यात्रा को। पुतिन पहुंचते हैं North Korea और इनसे वादा लेते हैं कि सुनो भैया, वादा करो कि अगर हम पर किसी ने हमला किया तो तुम परमाणु बम चलाने से नहीं चूकोगे। इनने कहा सर जी चिंता ही मत करो, आप बोलो और क्या चाहिए। बोले और कुछ नहीं, बस तुम अपना सामान हमें दो और हम अपना सामान तुम्हें देंगे, बढ़िया व्यापार करेंगे, चिंता की कोई जरूरत नहीं है। दोनों के बीच में हो गई मित्रता। पुतिन ने North Korea पहुंचे और 24 साल बाद ऐसा करने वाले राष्ट्रपति बने। अब भाई साहब पुतिन को आप यहां पर हेडलाइंस में देख सकते हैं, Russian plus president Vladimir Putin North Korea after 24 years. अच्छा, अब इनका स्वागत अपने आप में बहुत भव्य है। बाय द वे, अगर आप मैप को देखें तो यहां पर आपको चाइना से लगा हुआ North Korea दिखाई देता है। अगर आप इस North Korea को नक्शे पर देखें तो एक चीज और जान पाएंगे कि North Korea रशिया के साथ भी हल्का सा छोटू सा बॉर्डर शेयर करता है। North Korea और साउथ कोरिया के विभाजन की कहानी पहले भी बताई है, फिर से बता देता हूं कि जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ तो जापान का कब्जा हुआ करता था पूरे कोरियन पेनिनसुला के ऊपर, लेकिन उस कोरियन पेनिनसुला को दोनों देशों ने आपस में बांट लिया। उत्तर वाला हिस्सा रखा रशिया वालों ने और दक्षिण वाला हिस्सा रखा अमेरिका वालों ने। दक्षिण वाला हिस्सा आज दक्षिण कोरिया कहलाता है, उत्तर वाला हिस्सा उत्तर कोरिया कहलाता है। उत्तर कोरिया में साम्यवाद आया और दक्षिण कोरिया में पूंजीवाद आया। साम्यवाद के प्रवर्तक रहे किम जोंग उन के दद्दा जी। दद्दा जी ने यहां पर खूब बढ़िया से तानाशाही की, साम्यवादी तरीके से देश को चलाया और देश को चला करके यहां को जो आज आलम बनाकर रखा है वो इन दोनों की दुश्मनी और रशिया और चाइना की मित्रता पर टिका हुआ है। रशिया और चाइना North Korea को पूरे टाइम भड़का कर रखते हैं कि देखो भाई, हम पे तो बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं, हम तो फिर भी हमला करने से डरेंगे, लेकिन तुम्हारे पास क्या है, तुम तो बस दाग देना, पीछे से हम संभाल लेंगे। तो अभी स्थितियां ये हैं कि इस North Korea से डरता कौन कौन है। देखो जस्ट सामने बैठा है जापान, जो कि गारंटी लेकर बैठा है अमेरिका की कि अगर कुछ भी हुआ तो अमेरिका बचाने आएगा। लेकिन North Korea बकायदा मिसाइलें यहां से चलाता है और जापान को ऊपर से क्रॉस करा देता है, मतलब इसकी मिसाइलें यूं चलकर दूसरी तरफ जाकर गिरती हैं। इस हद तक इसने आतंक मचा रखा है।
इसके पड़ोस में जस्ट है साउथ कोरिया, इसको एनी टाइम मिसाइल चला चला के धमकाता रहता है। साउथ कोरिया वालों ने अमेरिका के कहने पर परमाणु बम नहीं रखे हुए हैं, जापान वालों ने भी नहीं रखे हुए हैं, क्योंकि अमेरिका ने कह रखा है चिंता मत करो मैं आऊंगा, और उस चक्कर में इन दोनों को बेचारों को पपेट बनाकर बैठाया हुआ है। North Korea एनी टाइम धमकाया रहता है। अब जब अमेरिका कहता है मैं आऊंगा बचाने, तो North Korea वाले ऐसी ऐसी मिसाइल चलाते हैं कि बोले अगर ये चला दी तो अमेरिका पर जाकर गिरेगी। इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल भी चला देते हैं ये लोग। इन्होंने दुनिया की सबसे दूरी तक मिसाइल चलने वालियों का भी परीक्षण करने का दावा किया है कि हम तो एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट टिका देंगे, पैसिफिक ओशियन ही क्रॉस करा देंगे हमला करने के लिए अमेरिका पर। यानी कि इसके द्वारा तमाम प्रकार के वो कार्य किए जाते हैं जो अमेरिका को चिंता देते हैं। यही कारण है कि साउथ कोरिया के लिए तो डोनाल्ड ट्रंप इससे मिलने आए थे कि इन दोनों की मित्रता करा दें, दोनों देश मिलकर के एक दूसरे की दुश्मनी मिटा लें। फिलहाल दुश्मनी तो मिटती दिख नहीं रही और कुछ ही केमिस्ट्री बनती हुई दिख रही है, कुछ और ही खिचड़ी पकती हुई दिख रही है। आइए तस्वीरों से देखते हैं। ये यहां पर पुतिन का जहाज है जो कि North Korea के अंदर प्योंगयांग में पहुंचता है और उनके स्वागत के लिए रेड कारपेट बिछाते हुए कर्मचारी आपको तस्वीरों में दिख रहे हैं। तस्वीरों में दिख रहे कर्मचारी और उसके बाद में किम जोंग उन हवाई जहाज पर रिसीव करने के लिए पहुंचते हुए दिखाई देते हैं। ये तस्वीर आपको यहां दिखाई देती है। तस्वीरें ये भी दिखती हैं कि जब तक जहाज नहीं आया था उससे पहले भी किम जोंग उन यहां पहुंच गए थे और उन्होंने प्रॉपर तरीके से इंतजार किया कि पुतिन कब आएंगे। उनके मोस्ट वेलकम की यहां पर बेहतरीन तैयारी की गई, रेड कारपेट वेलकम की तैयारी की गई। किम जोंग उन यहीं पर खड़े रहे और उनका बेसब्री से इंतजार करते रहे। बाद में हवाई जहाज का दरवाजा खुलता है, पुतिन सीढ़ियों से उतरकर आते हैं, किम जोंग उन बड़े ही गर्मजोशी के साथ उनका स्वागत करते हैं। दोनों के बीच में जो भी बात हुई दोनों को डायरेक्ट समझ नहीं आई, दोनों को ही ट्रांसलेटर की जरूरत पड़ी। दोनों ने ही अपने अपने ट्रांसलेटर्स को साथ लिया हुआ था और अपनी अपनी बातें एक दूसरे के साथ बड़ी ही गर्मजोशी के साथ रखी। इस बात को बहुत से लोग अलग अलग तरीके से मीनिंग निकालकर बात कर रहे हैं कि रशिया और North Korea, जहां रशिया के पास में एक और लगातार यूक्रेन से संघर्ष के चलते वेपन्स कम होते जा रहे हैं, तो रशिया अब उन्हें प्रोक्योर करने के लिए उन देशों के पास जा रहा है जो कि रशिया के साथ में मित्रता निभा सकते हैं और अमेरिका के दुश्मन हैं। यही कारण है कि अमेरिका की दुश्मनी निभाने वाले North Korea और रशिया और चाइना के साथ में पुतिन इन दिनों बहुत जबरदस्त मित्रता निभा रहे हैं। हालांकि वेपन भारत ने भी रशिया को भेजे हैं, लेकिन भारत दोनों तरफ हाथ रखकर चलता है। भारत ने दोनों ही को ही साधा हुआ है, इसलिए भारत के साथ ये वो वाली मित्रता नहीं रख पा रहे हैं जो North Korea के साथ समझ में आती है। ठीक है साहब, बाकायदा इनको निकालकर यहां से ले जाया जाता है। आप नजारे देखें, आपने ऐसा भव्य स्वागत अभी तक संभवतः पिछले दिनों में कहीं नहीं देखा होगा किसी राष्ट्राध्यक्ष का जो North Korea के अंदर हुआ है पुतिन का। आप तस्वीरों में देखते हैं कि किस प्रकार से जगमगाती हुई बाइक्स और गाड़ियों का काफिला चलता हुआ दिख रहा है। बाकायदा इसकी तरफ से पूरी तरह से यहां पर पुतिन के आने से पहले North Korea को कैसे सजाया गया था आप यहां पर तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं। प्योंगयांग की ये तस्वीरें हैं।
जहां पर हाई राइट्स बिल्डिंग्स और उन बिल्डिंग्स पर भी रशिया के स्वागत में लगे हुए हैं झंडे, पुतिन के स्वागत में यहां पर बैनर लगे हुए हैं। जहां तहां आप देखेंगे वहां पर पाएंगे कि बस एक तरह से तैयार है North Korea कि एक बार पुतिन आए और यहां पर पहुंचे। ये तस्वीरें बयान करती हैं कि North Korea की जो इमेज आपके दिमाग में है कि उसके हालात पाकिस्तान से भी बदतर होंगे, वैसा तस्वीरों में देखकर नहीं लग रहा है। बड़े ही प्रॉपर अंदाज में कटे हुए पेड़, बड़े ही सलीके से बनी हुई इमारतें, एक जैसी कलर में रंगी हुई इमारतें, बड़े बड़े होर्डिंग्स, इन्हें देखकर लगता है कि North Korea के हालात इतने भी बुरे नहीं हैं जितनी मीडिया दिखाती है। अब वही वाली बात है, अंदर जाना अलाउ नहीं है। इन्हीं तस्वीरों से परसेप्शन लगा लीजिए कि क्या सही है क्या गलत है। हो सकता है इस खास दिवस के लिए ऐसी तस्वीरें तैयार की गई हों, यह भी कह सकते हो आप, ठीक है। अच्छा, हालांकि North Korea और रशिया के बीच में लगातार ट्रेड तो चल रहा है और ट्रेड में कहा जा रहा है कि North Korea से बड़ी मात्रा के अंदर मिलियंस ऑफ म्यूनिशन के ट्रक जो हैं वो भरकर भेजे जा रहे हैं रशिया के लिए, और उस पैसे से North Korea और रशिया के बीच में बढ़िया मित्रता चल रही है। कहा जा रहा है कि अभी तक यानी मार्च तक North Korea से 7000 कंटेनर वेपन्स के रशिया भेजे जा चुके हैं। इसके अंदर एक सौ बावन मिलीमीटर आर्टिलरी शेल, कंटेनर के अंदर already 3 million rounds and South Korea defence South Korea defence minister का कहना है कि लगभग इसके अंदर 30 लाख गोलियां भर करके रशिया में भेजी गई हैं। अब आप देखिए यहां पर अगर North Korea के अंदर लोगों की खुशी देखें तो लगता है कि रिमोट से ऑन किया गया है कि इसी स्पीड से हाथ हिलना चाहिए जब पुतिन यहां पर पहुंचे। जनता को देखकर आपको अंदाजा नहीं लगेगा कि ये North Korea के शासक से प्रताड़ित है, इन्हें इस तरह से चलाया गया है कि आपको लग रहा है कि बटन ऑन करके छोड़ दिया गया है, और ये लोग एकदम तेजी से भव्यता के साथ स्वागत कर रहे हैं पुतिन का, और पुतिन के वेलकम को आप तस्वीरों में देख रहे हैं। पुतिन की गाड़ी जब यहां से गुजर रही है तो उस समय जनता के द्वारा जो स्वागत किया जा रहा है वो स्वागत, और बड़ी-बड़ी इमारतों पर पुतिन के बैनर लगे हैं, गाड़ी जलती हुई यहां पर आपको दिख रही है प्रॉपर तरीके से, मतलब देखकर यह लग रहा है कि यार North Korea गुरु वैसा तो नहीं है जैसा अपन सोचते थे। स्पुतनिक ने ये तस्वीरें जारी की हैं। इसके बाद भाई साहब इनको बकायदा ले जाया जाता है, इनको गार्ड ऑफ ऑनर दिलवाया जाता है और बढ़िया तरीके से स्वागत सम्मान कार्यक्रम रखा जाता है। जिस तरह की जगह यहां पर देखी गई, जिस तरह की तैयारियां यहां पर देखी गई, उन्हें देखकर लगता है कि North Korea में जिस तरह की व्यवस्थाएं हैं वो वेस्टर्न मीडिया द्वारा बताई गई व्यवस्थाएं और रियलिटी में दोनों में बड़ा अंतर है। North Korea जिस तरह से अपने आप को मैनेज करके चल रहा है, आज पुतिन को इनके पास आना पड़ा, पुतिन को इनकी आवश्यकता पड़ी, पुतिन इनसे एग्रीमेंट ये तक कर लिए कि अगर मुझ पर हमला हुआ तो तुम मेरे साथ रहना और तुम पर अगर हमला हुआ तो हम तुम्हारे साथ रहेंगे। यार ये बात तो काबिले तारीफ वाली बात है। मतलब कि North Korea को एक वीटो पावर कंट्री का साथ मिल गया है और ओपनली साथ मिल गया है। ये ऐसी स्थिति है जिसका डर अमेरिका को हमेशा से सता रहा था। आपको याद होगा North Korea पर यूएन के द्वारा भी कई प्रतिबंध लगे हैं। उन प्रतिबंधों में कभी रशिया ने वीटो का उपयोग नहीं किया। अब वो पब्लिकली करेगा क्योंकि इनके साथ एग्रीमेंट कर चुका है। उसका नाम ही बकायदा अलायंस रखा गया है। बोले भाई अपन अब आपके ऊपर कोई सैंक्शन नहीं लगने देंगे यूनाइटेड नेशंस के माध्यम से, क्योंकि मेरे पास वीटो है और मैं वीटो लगाकर तुम्हारी सुरक्षा करूंगा। दुनिया में बन रहे इन समीकरणों से खुशी भले ही किसी को हो रही हो, लेकिन चिंता दुनिया में पैरेलली चल ही रही है। चिंता इस बात की है कि अब पुतिन ने अपने दोनों ओर पूर्व और पश्चिम में ऐसे देश तैयार कर लिए हैं जो कि किसी भी समय दुनिया के लिए मर मिटने को तैयार हैं। जहां पूर्व की ओर पैसिफिक ओशियन में तैयार कर लिया है North Korea, वहीं पश्चिम की ओर तैयार कर लिया है लुकाशेंको वाला बेलारूस। दोनों ही देश अपने आप में तानाशाही से ड्रिवन हैं और दोनों ही देशों में अब एक तरफ बेलारूस के पास न्यूक्लियर वेपन नहीं थे तो इन्होंने अपनी तरफ से तैनात कर दिए कि तुम चिंता मत करो, जरूरत पड़े तो मेरे इशारे पे चला देना। दो देश ऐसे तैयार कर लिए हैं जो कि रूस को दोनों ही तरफ से प्रोटेक्ट कर रहे हैं। कहने का मतलब यह हुआ कि आने वाले समय में अगर रशिया के ऊपर किसी ने भी आक्रमण करने की कोशिशें की तो बेलारूस और North Korea ऑलरेडी एग्रीमेंट कर चुके हैं कि सर आप पर हुआ हमला हम अपने पर मानेंगे और आपके लिए मर मिटेंगे। और उस मर मिटने के सीन को आप यहां पर एग्रीमेंट होते हुए देख सकते हैं। ठीक है, दोनों के बीच में प्रॉपर तरीके से यहां पर चर्चा होती है। <clears throat> दोनों देश एक दूसरे के स्वागत में बाकायदा टोस्ट करते हैं। एक दूसरे के साथ का ये जो नजारा है जिसमें देख करके दोनों हालांकि समझ किसी की नहीं रहे हैं, लेकिन जो मोहब्बत दर्शाई जा रही है, आप देखें यहां पर बाकायदा प्रॉपर तरीके से चीयर्स किया जा रहा है। पुरानी एक तस्वीर बहुत वायरल हुई इस दौर में कि ये पहले भी इस तरह से एक दूसरे को साथ जब टोस्ट किए थे तो उस समय पर इनमें से लीकर किसी ने नहीं पी थी, लेकिन आज प्रॉपर तरीके से दोनों एक दूसरे के सामने शेयर करते हुए दिखाई भी दिए हैं। अच्छा, बाय द वे ये सब केमिस्ट्री शुरू कैसे हुई? आपको याद होगा पिछले साल North Korea के जो kim jong un हैं ये रशिया गए थे। ये रशिया गए थे अपनी ट्रेन से, अगर आपको ध्यान हो, और रशिया जाकर के इन्होंने वहां पर बहुत सारे आधुनिक हथियार देखे थे। जैसे फिलहाल के समय पर क्या है ना कि अमेरिका के द्वारा नॉर्थ उसको यूक्रेन को एफ सिक्सटीन फाइटर जेट्स और डिफेंस के ऑर्नामेंट्स दिए जा रहे हैं। ऐसी स्थिति में यहां पर North Korea को अब पुतिन अपने द्वारा फाइटर जेट्स उपलब्ध कराएंगे, ऐसी ऐसी मिसाइल उपलब्ध कराएंगे, ऐसे व्हीकल्स उपलब्ध कराएंगे जो कि North Korea के पास नहीं है। मतलब यह हुआ कि अब लोग ये दोनों मिलकर के नेक्स्ट लेवल की फाइट करेंगे, म्यूचुअल डिफेंस पैक्ट एक दूसरे के साथ साझा कर लिए। kim jong un, अगर आपको याद हो तो बुलेट प्रूफ ट्रेन से रूस पहुंचे थे, तब मैंने सेशन किया था आज से नौ महीने पहले तेरह सितंबर को। उसमें मैंने तस्वीरें दिखाई थी कि किस प्रकार से ये पहुंचे हैं और पुतिन इनको मतलब वहां पर जाकर के बड़ा स्वागत किए थे, सम्मान दिए थे और इनको बुला करके बकायदा अपनी सारी सैटेलाइट सिस्टम दिखाए थे, अपनी तकनीकी दिखाए थे। तो अब कहा जा रहा है कि इन दोनों के बीच में म्यूचुअली यह भी एग्रीमेंट हुआ होगा कि जो इनके पास नहीं है पुतिन इन्हें उपलब्ध कराएंगे और अभी फिलहाल के लिए जो इन्होंने बनाकर रखी हुई चीजें हैं उन्हें पुतिन इनसे खरीद लेंगे। तो एक म्यूचुअल एग्रीमेंट हुआ इस लाल किताब के अंदर, जो यहां पर बड़ी सुर्खी बना हुआ है। North Korea के पास में बड़ी मिसाइलें हैं, लेकिन अब इन मिसाइलों में भी इंटरकॉन्टिनेंटल मिसाइल रशिया अगर इन्हें देता है तो इनके पास में मिसाइलों का जखीरा और ज्यादा इकट्ठा हो जाएगा, जो कि अपने आप में अमेरिका के लिए एक बड़ी चिंता रहने वाला है। इस बात की चिंता मैं और आप नहीं कर रहे हैं, नाटो के चीफ ने भी इसी तरह की चिंता व्यक्त की है। By the way, North Atlantic Treaty Organization America के नेतृत्व में बने हुए उसके पिछलग्गुओं का वो संगठन है जिन्होंने ऑलरेडी ये कस्में खाई हुई हैं कि अगर अमेरिका पर हमला होगा तो हम सब एक साथ हमला करेंगे। ऐसे ही अब रशिया भी निकल पड़ा है। हालांकि यूएसएसआर के काल में एक वार्सा पैक्ट हुआ करता था जिसमें यूएसएसआर ने, सोवियत रूस ने नाटो के कंपैरिजन में अपना समूह बनाया था, यह कहते हुए कि अगर सोवियत रूस पर हमला हुआ तो सारे के सारे वार्सा देश एक साथ एक हो जाएंगे। लेकिन वार्सा एग्रीमेंट टूट गया क्योंकि यूएसएसआर खुद उन्नीस सौ इक्यानवे में पंद्रह देशों के अंदर टूट गया था, ठीक है ना। तो फिलहाल नाटो ने इस पर चिंताएं व्यक्त कर दी हैं, लेकिन ये दोनों जिस तरह से अपनी बातें रख रहे हैं इसे केवल यही माना जा रहा है कि अमेरिका जिस तरह से यूक्रेन को वेपन दे रहा है बस उसी का ही इलाज किया गया है North Korea को हथियारों का वादा करके और North Korea से वेपन लेकर के। यहां पर बकायदा पुतिन ने धन्यवाद दिया किम जोंग उन का कि यूक्रेन के साथ उनके उस युद्ध का जो चल रहा है उसका North Korea ने समर्थन किया है, इसके लिए ये उसका धन्यवाद देते हैं। यानी North Korea अब रूस के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण हो चुका है। इंटरेस्टिंग बात देखें तो ईरान इस चीज को बड़ा लेकर पॉजिटिव है। ईरान क्यों है? क्योंकि अमेरिका ने इन तीनों ही देशों को तो सबसे ज्यादा सेग्रीगेट किया था। ईरान पर भी काटसा लगा था, रशिया पर भी लगा था, North Korea पर भी लगा था। ईरान भी अमेरिका का कट्टर दुश्मन है, North Korea भी है और रशिया भी है। अब ये तीनों देश अगर मिलते हैं तो यूक्रेन के लिए बड़ी मुसीबत बन चुके हैं और अमेरिका को सीधा की सीधा काउंटर कर रहे हैं। मतलब ये देशों के बीच चल रही जो डायनामिक्स है, संभवतया अब आप इस चीज को बहुत अच्छे से समझ रहे होंगे, ठीक है साहब। तो अच्छा, एक और इंटरेस्टिंग वाकया हुआ। यहां पर पुतिन ने बकायदा अपनी एक बहुत ही जबरदस्त कार किम जोंग उन को गिफ्ट की। इसका नाम है Aurus car. Aurus Russian luxury car है। इसी कार के अंदर पुतिन चलते हैं। जैसे हमारे देश के प्रधानमंत्री लैंड रोवर में चलते हैं, मेबैक के अंदर मर्सिडीज में चलते हैं, ऐसे रशिया का अपना एक ब्रांड है, उसका नाम है ऑरुस। और बकायदा उस कंपनी की कार को पुतिन ने खुद चलाकर दिखाया है।
किम जोंग उन को। ये तस्वीरें हैं जो बयान कर रही हैं कि पुतिन कार चला रहे हैं North Korea में, फिर दोनों बीच में सीट बदलते हैं, फिर किम जोंग उन ड्राइव करते हैं और पुतिन बैठकर चलते हैं। ये तस्वीर मीडिया में बहुत वायरल हो रही है। मतलब यह है कि अब पुतिन दुनिया को यह दिखा रहे हैं कि रशियन ब्रांड्स की जो कारें हैं, क्योंकि दुनिया में अब तक यह माना जाता था कि जो जर्मन ब्रांड्स हैं, अमेरिकन ब्रांड्स ऑफ कार हैं, वो बहुत पावरफुल हैं, बहुत सिक्योर्ड हैं, लेकिन अब रूस ने अपनी तरफ से अपनी कार अपनाना शुरू कर दिया है। मैं बाय द वे और उसके बारे में बता दूं कि 2018 से पुतिन इसे यूज में ले रहे हैं। 2018 से जिस और उस कार में ऑलरेडी पुतिन चलते हैं, अब उन्होंने वही कार किम जोंग उन को गिफ्ट की है। इस और उस कार की कीमत रशिया के अंदर साढ़े तीन करोड़ रुपए है। इस कार में वो सारी फैसिलिटीज हैं जो कि इसे सुरक्षित कार बनाती हैं, just like other bullet proof car. और ऐसी कार को इन्होंने किम जोंग उन को भेंट किया है ताकि वो भी अपने देश में इस तरह की सुरक्षित कार में चल सकें। इस तरह का ये जो म्यूचुअल ट्रस्ट व्यवहार के साथ देखा जा रहा है, ये दुनिया के बीच में बहुत ज्यादा असहज स्थितियां उत्पन्न कर रहा है। हालांकि पुतिन अब यहां से उड़ चुके हैं और उड़ करके वो निकल लिए हैं वियतनाम की यात्रा पर, एक और देश जिसने कभी अमेरिका को पटक नहीं दी थी। आने वाले सेशंस में संभव हुआ तो वियतनाम वॉर के बारे में भी चर्चा करेंगे, जब अमेरिका को बहुत बुरा लगा था। ठीक है, बाकायदा उन्हें टाटा बाय बाय करने के लिए परिवार इकट्ठा हुआ और पुतिन महाशय अपना हवाई जहाज लेकर यहां से निकल लिए हैं वियतनाम की ओर। उम्मीद है आप सभी साथियों को यह जानकारी समझ में आई होगी। बाकी आप सभी साथियों से गुजारिश है कि यदि आप में से कोई भी साथी हमारे साथ जुड़कर एनसीईआरटी बैच लेना चाहता है तो एप्लीकेशन का यूज कर ले, क्योंकि रविवार बाद में एडमिशंस नहीं होंगे। एनसीईआरटी फाउंडेशन बैच जो कि हिंदी इंग्लिश मीडियम दोनों में है, क्लास छह से लेकर बारहवीं तक है। यहां पर हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी चारों सब्जेक्ट्स की लाइव क्लासेस हैं। लाइव अगर नहीं पढ़ पाते हो तो वो रिकॉर्डेड फॉर्मेट में उपलब्ध हैं। प्रॉपर तरीके से कंटेंट आपको हिंदी और इंग्लिश में पीडीएफ फॉर्मेट में दिया जाता है। प्रॉपर सात पांच दिन के अंदर आपसे डिस्कशन, हर सातवें दिन आपसे टेस्ट, इस तरह की सारी फैसिलिटीज यहां पर आपको मिलने वाली हैं। आप यहां पर इसे एनरोल कर सकते हैं। लिंक कमेंट बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। एनसीईआरटी का बैच सीमित अवसर के लिए ओपन है। जस्ट लाइक अदर टाइम्स हम हमेशा कुछ ही समय के लिए बैच ओपन करते हैं। इस बार भी आपके लिए केवल ये कुछ समय यानी रविवार तक के लिए बैच ओपन है। जिन्हें भी एडमिशन लेना है जाइए, कमेंट बॉक्स में एप्लीकेशन का लिंक दिया हुआ है, क्लास का लिंक दिया हुआ है, डायरेक्ट जाकर अपने आप को एनरोल कर लीजिए।